तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे अगर किसी भी जातक का 5th House Lord अगर रेट्रो है, वक्री है, तो इसका क्या प्रभाव हो सकता है। देखिए, 5th Lord का रेट्रो होना, वक्री होना कई कई बार बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आपको स्किल्स दे देता है, ऐसी स्किल्स दे देता है जिसके बल पे आप एक सेलिब्रिटी तक बन सकते हैं। इसके अलावा आप में आर्टिस्टिक टैलेंट बहुत ज़्यादा हो सकता है। अगर आपका जो 5th Lord है वो शुक्र या फिर बुध हो तो ऐसा भी हो सकता है कि आपकी मेमोरी बहुत ज़्यादा अच्छी होगी, आप कोई परफॉर्मिंग आर्ट में या कोई ऐसे ही फील्ड में बहुत अच्छा प्रदर्शन अपने बल पे कर सकते हैं। इसके अलावा आप में जन्मजात कुछ ऐसे गुण या ऐसा टैलेंट हो सकता है जो बहुत ही ज़्यादा यूनिक भी हो सकता है। तो आप एक बहुत अच्छे मूर्तिकार, चित्रकार, बहुत अच्छे कवि और बहुत अच्छे राइटर हो सकते हैं। तो ये जो, अ, आपका 5th Lord है, 5th Lord different different होंगे तो आपको प्रभाव अलग-अलग देखने को मिलेगा। कई बार ये देखा गया कि 5th Lord अगर गुरु है और गुरु अगर रेट्रो है तो फिर आपको फॉरेन एजुकेशन में सक्सेस मिल सकती है, आप विदेश जा सकते हैं अपनी एजुकेशन के लिए। और कभी-कभी है वो संतान को लेके इश्यू आते हैं, स्पेशली जब मंगल और शनि अगर आपके 5th Lord हों तो आप बहुत ज़्यादा इश्यू देखते हैं अपनी संतान के साथ, संतान के साथ रिलेशन अच्छे नहीं रहते, संतान प्राप्ति में काफ़ी ज़्यादा कठिनाई आ जाती है और आपकी खुद की एजुकेशन काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होती है, आपकी अर्निंग्स प्रभावित होती हैं, मिडल एज तक भी आपकी बहुत ज़्यादा अर्निंग्स होती नहीं है। कभी-कभी आप अपनी खुद की गलती की वजह से पैसे का नुकसान कर लेते हैं। इसी तरह से ये जो आपका 5th Lord है, 5th Lord आपको यहाँ तक कि बहुत हाई क्लास लेक्चरर तक बना सकता है, बहुत अच्छा एजुकेशन के फील्ड में सक्सेस दे सकता है और काफ़ी कुछ आपको टैलेंट इसमें मिलता है। लेकिन यहाँ पर अगर कोई भी बैड एस्पेक्ट हो तो फिर आपको काफ़ी ज़्यादा अलर्ट रहना चाहिए 5th house से रिलेटेड कार्यों में, और आप कई कई बार डिसीज़न नहीं ले पाते या फिर वो डिसीज़न जो आप लेते हैं काफ़ी ज़्यादा आपके गलत हो सकते हैं। इसी तरह से कभी-कभी मानसिक तनाव और काफ़ी सारे मेमोरी को लेके इश्यूज रहते हैं। तो 5th Lord आपको ये दे-, देखना पड़ेगा 5th Lord कौन सा ग्रह है और वो कौन से और भाव का स्वामी भी है, उस भाव के ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए और उस भाव से संबंधित चीज़ों को लेके भी आपको परेशानी जीवन में काफ़ी ज़्यादा आ सकती है। तो कभी-कभी यहाँ पर जातक है वो स्पोर्ट्स में बहुत अच्छा प्रदर्शन करने वाला होता है या इंडिविजुअल जहाँ पर आपको परफॉर्मेंस देखी जाती हो उन फील्ड में आप बहुत ही ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं। तो जब भी आपका 5th Lord कोई भी ग्रह होगा उसके हिसाब से वो रिजल्ट देगा। इसी तरह आपके क-, कभी-कभी ज़्यादा इमोशनल इश्यूज भी लाइफ में हो सकते हैं, प्रेम संबंधों को लेके भी बहुत ज़्यादा इमोशनल इश्यू आपके जीवन में क्रिएट हो सकते हैं। ये आपकी ओवरऑल लाइफ को बहुत ज़्यादा प्रभावित करेगा क्योंकि 5th house है वो आपके इमोशंस से जुड़ा हुआ हाउस है, आपकी मेमोरी से, आपके डिसीजन मेकिंग से डायरेक्टली वो कनेक्ट हुआ हुआ हाउस है। तो ऐसे केस में जब भी आपका 5th Lord आपको चेक करना हो, 5th Lord आपको जरूर देखना चाहिए। अगर वो रेट्रो है तो आपको 5th हाउस से जुड़े कार्यों में हमेशा अलर्ट ही रहना चाहिए। इसी तरह से आपकी खुद की एजुकेशन शुरुआत से लेके आगे तक की एजुकेशन बहुत ज़्यादा इससे प्रभावित होती है। तो आप अपने नेचुरल टैलेंट को, आप अपने क्रिएटिविटी को पहचानें और उसको और अच्छा आप कर सकते हैं आप अगर अपना 5th लॉर्ड देख लें तो। इसके साथ ही साथ आपका जो कुछ ऐसा काम जिससे आप अर्निंग कर सकें, बहुत ज़्यादा आप पैसा बना सकें, तो आप अपने टैलेंट के बल पे आप कैसे अर्निंग कर सकते हैं, कैसे आप बहुत ज़्यादा इनकम कर सकते हैं, रेगुलर इनकम कर सकते हैं और उसको बचाकर भी रख सकते हैं, इस बात पर आपको हमेशा ध्यान देना चाहिए। संतान से रिलेटेड इश्यूज भी बहुत ज़्यादा ही कभी-कभी देखने को मिलते हैं। इसके साथ ही जातक का जो मानसिक लेवल है, मानसिक लेवल कभी-कभी बहुत ज़्यादा उच्च हो सकता है, कभी-कभी बहुत ज़्यादा लो हो सकता है। तो आपको चीज़ों को मेमोराइज़ करना, चीज़ों को याद रखना और उनको बार-बार समराइज़ करना, ये सब देखना चाहिए अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो। इसी तरह से अगर स्टूडेंट्स के लिए देखा जाए तो 5th लॉर्ड कभी-कभी वक्री होने पर आपको एजुकेशन में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है। एजुकेशनल जो आपके डिसीजन होते हैं वो बहुत गलत होते हैं, या फिर आपको वैसी सक्सेस नहीं मिलती कभी-कभी जैसी सक्सेस आप चाहते हैं जीवन में। तो काफ़ी कुछ आपका प्रभावित हो जाता है जब भी आपका 5th हाउस लॉर्ड रेट्रो स्थिति में चार्ट में हो। अब आपको ये चेक करना जरूरी है कि वो कौन से हाउस में बैठा हुआ है और जिस हाउस में वो बैठा हुआ है उस हाउस का जो इम्पैक्ट है वो भी आपके 5th हाउस से जुड़े कार्यों पर ज़रूर पड़ेगा। तो फिलहाल ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।